लगातार जनता के बीच मुख्यमंत्री, केंद्रीय नेताओं के भी तीखे वार, मैदानी दौरों से दिग्गी नाथ का पलटवार। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव का पारा दिन ब दिन चढ़ता जा रहा है। बीजेपी हो या कांग्रेस, चुनाव को लेकर अब बैठकों के दौर के साथ मैदानी जमावट में भी पार्टियां जुटी हैं। लगातार अलग अलग इलाकों के दौरे, वार पलटवार और दबाव की राजनीति से सियासी बिसात बिछाई जा रही है। लाडली बहना सम्मेलन हो या फिर गौरव दिवस कार्यक्रम, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान खुद जनता के बीच पहुंचकर पार्टी की पकड़ को मजबूत कर रहे हैं, तो केंद्रीय मंत्री भी अपने अपने मोर्चों पर जुटे हैं। इधर शुक्रवार को भी एक अलग ही तस्वीर सामने आई, जब बीजेपी के वरिष्ठ नेता विनय सहस्त्रबुद्धे विकास की इबारत दिखाने खुद लोगों को लेकर रानी कमलापति स्टेशन पहुंचे।
शिवराज सिंह की लोकप्रियता, शिवराज सिंह जी के काम, उन्होंने जो गरीबों के जीवन को बदलने का काम मध्य प्रदेश के अंदर किया है, आज गांव-गांव के अंदर हर गरीब का जीवन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में या माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में, और अथक मेहनत करना, दिन रात एक करके मैदान में जनता के लिए खड़े हैं। विकास मध्य प्रदेश का मॉडल है, हमारे कार्यकर्ताओं की ताकत हमारी ताकत है।
सिर्फ बीजेपी ही नहीं, कांग्रेस की भी तैयारी अलग लेवल पर चल रही है। पूर्व सीएम कमलनाथ युद्ध नीति तैयार करने के साथ Twitter के जरिए सरकार पर हमलावर हैं, तो पूर्व सीएम दिग्विजय और अरुण यादव जैसे महारथी अलग अलग इलाकों में पहुंचकर पार्टी के लिए मैदान तैयार कर रहे हैं।
हमारे सारे नेता गांव-गांव जा रहे हैं। अरे अरुण यादव जी का दौरा चल रहा है, दिग्विजय सिंह जी का दौरा चल रहा है, राहुल सिंह जी का दौरा चल रहा है, कमलनाथ जी के दौरे चल रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी में ये जो घबराहट है और जो अंतर संघर्ष और विद्रोह ज्वालामुखी सामने आ रहा है, वो भारतीय जनता पार्टी को उससे जो नुकसान होने वाला है वो अच्छी तरह उन्हें ज्ञात है।
चुनावी मशीन कहे जाने वाली बीजेपी हो या फिर मैदानी जमावट में जुटी कांग्रेस, दोनों के ही सामने हर वर्ग को साधने की चुनौती है, क्योंकि दोनों ही दल नहीं चाहते कि दो हज़ार अठारह चुनाव की स्थिति दोबारा बने, जहां जनता ने किसी को भी सत्ता की चाबी नहीं सौंपी थी।
बंसल न्यूज़ के सवाल। सवाल नंबर एक, दो हज़ार अठारह के मुकाबले क्या दोनों ही पार्टियां अब ज्यादा सतर्क हैं? सवाल नंबर दो, बीजेपी के दिग्गज नेताओं का मुकाबला कांग्रेस कैसे करेगी? सवाल नंबर तीन, Twitter के साथ साथ क्या कांग्रेस को मैदान पर भी उतरना होगा?
नमस्कार, मैं हूं शरद द्विवेदी और हमारा आज का मुद्दा है तैयारी जीत की। तैयारी जब जीत के इरादे से हो तो सब कुछ झोंक दिया जाता है, सब कुछ दांव पर लगा दिया जाता है और यही देखा भी जाता है। अगर आप जीतने वाली टीम और जीत से कुछ कदम या काफ़ी ख़राब तरीके से न जीत पाने वाली टीम के अंतर को देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि दो दो अहम चीज़ें जो विश्लेषक मानते हैं कि विजेता टीम की बॉडी लैंग्वेज एक तो भिन्न होती है और दूसरा वो अपना सब कुछ झोंक देती है, अपनी पूरी ताकत लगा देती है और वो भी पॉजिटिव मैनर के साथ, यानी खेलने का आनंद भी लेती है वो टीम और अपनी पूरी ताकत झोंक देती है। और कई बार जो हारने वाली टीम होती है वो कोशिश करती है, कौन हारना चाहेगा जाहिर तौर पर, लेकिन वो अपने अंतर्विरोधों को सुलझा नहीं पाती है। उसके भीतर एक कैप्टन नहीं होता, कई कैप्टन्स होते हैं और ये कई कैप्टन्स की वजह से टीम भी एक बटी हुई टीम हो जाती है। तो ये समय ऐसा है कि दोनों ही टीमें, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, अपनी एकजुटता पर पूरा ध्यान केंद्रित करते हुए अपने नेताओं के दमखम के साथ आगे बढ़ रही हैं। कोई कोर कसर कोई भी नहीं छोड़ रहा है। आपने देखा कि विनय सहस्त्रबुद्धे जी आए हैं, बीजेपी के सीनियर लीडर, पूर्व प्रभारी Madhya Pradesh के, वो कब रानी कमलापति स्टेशन गए कि देखिए भारतीय जनता पार्टी के विकास की बानगी क्या है, यानी किस स्तर पर ये लड़ाई अब जा चुकी है। उधर भूपेंद्र गुप्ता जी कांग्रेस के सीनियर लीडर कह रहे थे हर नेता इस समय हमारा वतन के काम पर जुटा हुआ है। कैलाश विजयवर्गीय जी लगातार मालवा निर्माण के लिए इंदौर में दौरे सघन रूप से उनके जारी हैं। तो निश्चित तौर पर इसी को कहते हैं कि अब लड़ाई का जो स्तर है वो और इंटेंस हो रहा है। आज इसी पर हम बात करेंगे। जो मेहमान हमारे साथ हैं उनसे मिलिए। डॉक्टर हितेश वाजपेयी हैं, पूर्व अध्यक्ष नागरिक आपूर्ति निगम, बहुत स्वागत करता हूं डॉक्टर साहब आपका। अवनीश बुंदेला जी हैं, उपाध्यक्ष हैं कांग्रेस के मीडिया विभाग के, उनका बहुत स्वागत है। मनोज सैनी जी हैं हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर, उनका बहुत स्वागत है। मनोज, लड़ाई का जो मौजूदा स्तर है, दोनों ही पार्टियों की प्रतिद्वंद्विता का जो मौजूदा स्तर है वो अब धीरे धीरे अपनी एक हायर लेवल को छूता हुआ अब दिख रहा है और अब वो गंभीरता और चिंता दोनों दिख रही है दोनों पार्टियों के रणनीतिकारों के चेहरे पर, उनके जो प्रमुख लीडर्स हैं उनके चेहरे पर। कैसे देख रहे हैं आप अभी का जो इक्वेशन है? जी
देखिए, चिंताएं जब और बढ़ जाती जब दोनों दल बराबरी पर काम कर रहे हैं, और इस समय तो निश्चित रूप से ये दिखाई दे रहा है। यदि कांग्रेस के बारे में कहा जाता था कि फील्ड पर थोड़ी कम होती है, उस तरह की ज़मीनी हकीकत से दूर होती है, लेकिन ज़मीनी हकीकत को समझना और उसके साथ चलना। भारतीय जनता पार्टी तो हमेशा ही कहती है कि हम तीन सौ पैंसठ दिन चुनाव लड़ने वाले लोग हैं और हमेशा उसकी तैयारी में रहते हैं। पहले दिन जिस दिन चुनाव जीतते हैं उससे अगले दिन से दूसरे चुनाव की तैयारियां शुरू हो जाती। लेकिन निश्चित रूप से दो हज़ार तेईस का चुनाव अठारह से बहुत अलग नज़र आ रहा है। आज अरुण यादव पहुंचे हुए हैं बुंदेलखंड के दौरे पर और देख रहे थे हम बीच में उन्होंने जय श्री राम को भी लिया है, एक ही नाम जय श्री राम जय श्री राम। तो ये जो तस्वीरें बता रही, जिस तरह की बातें सामने आ रही है, उससे लगता है कि कांग्रेस कहीं कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। राम की बात यदि भारतीय जनता पार्टी करती है तो कांग्रेस भी करने लगी, बूथ सेक्टर की बात यदि बीजेपी किया करती थी तो कांग्रेस भी करने लगी, ठीक एक जैसी लाइन पर। और जब एक जैसी लाइन दोनों दल पकड़ ले शरद जी, तो चुनाव बड़ा दिलचस्प होता है, बहुत अच्छा होता है। लेकिन लोकतंत्र के पावन पर्व की ये अच्छी तैयारियां इसको कहा जाए।
जी अवनी जी, आपके सारे नेता इस समय मोर्चा संभाले हुए हैं, आ, लगातार रणनीति बन रही है। आ, ये भी एक बड़ी खबर बीच में दिल्ली में जो बैठक हुई निकल कर आई कि जून के आखिर तक आप छियासठ सीटों पर उम्मीदवारों के नाम भी फाइनल कर कर ही चुके हैं, लगभग लगभग घोषणा भी हो जाएगी, ऐसी भी खबर थी। बहरहाल ये वक्त बताएगा, लेकिन ये ज़रूर है कि आप अपनी तैयारियों में इस बार कुछ अलग लेवल को छूने की कोशिश कर रहे हैं, जिस तरह का प्रयास बीजेपी भी कर रही है, वो भी पीछे नहीं है। और बल्कि मैं ये कहूँगा कि अभी तो हम लोग ये नहीं तय कर पा रहे हैं कि किस दल की, यानी दो ही दल हैं, कि किसकी तैयारी ज़्यादा मजबूत है या जिसमें हम कुछ खामी कोई देख पाएँ। आप किस तरह देखते हैं कांग्रेस की तैयारी?
देखिए शरद जी, ये बात आप आ, को स्वीकार करना होगी। मैं बड़े आग्रह से आपसे कह रहा हूँ कि कमलनाथ जी के आने पर Madhya Pradesh के चुनाव का लेवल अलग हो गया है।
हम्म
मतलब ये ये कमलनाथ जी का इफेक्ट है कि जिसके कारण से भारतीय जनता पार्टी के, अगर आपको याद हो शरद जी, अमित शाह जी जब सात आठ महीने पहले आए थे तो उनने कहा चेहरा मतलब चुनाव मोदी जी के चेहरे पर लड़ा जाएगा।
आप पे कुछ पूर्ववर्ती कुछ क्षुब्ध हो सकते हैं लेकिन आपकी इस बात से।
<laughs> सर मतलब शुरुआत में आपको याद हो कि उन्होंने कहा था कि चुनाव मोदी जी के चेहरे पर लड़ा जाएगा।
जी जी हम्म
उसके बाद दोबारा आए तो उन्होंने अपने शब्दों में सुधार किया कि शिवराज जी के चेहरे पर लड़ा जाएगा, और ये डायलेमा में चलता रहा।
हम्म
आज फिर से विनय सहस्त्रबुद्धे जी का ये कहना, अठारह साल के मुख्यमंत्री को आप प्रमाण पत्र, आप सर्टिफिकेट कैसे दे रहे हैं कि इनके, भाई वो तो हम मानते हैं कि वो प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, आपकी सरकार के मुखिया हैं, मतलब आपको ये बताना पड़ रहा है कि वो उनके चेहरे पर चुनाव लड़ा जाएगा। तो सर जी कहीं ना कहीं साबित होता है कि भारतीय जनता पार्टी अपने आप में ही मानकर बैठी कि शिवराज जी एक असफल मुख्यमंत्री हैं, इनके समय में कई सारी चीज़ें ऐसी घटे इस इस टेन्योर में। मैं पंद्रह साल की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि आपने खुद देखा शिवराज अभी जब इनकी सरकार को तीन साल हुए तो इन्होंने कहा तीन साल बेमिसाल, पुराने पंद्रह भूल गए। तो मतलब ये साबित होता है कहीं ना कहीं कि इस बार जो स्थिति है भाजपा के अंदर की, तो कहीं ना कहीं ये सुगबुगाहट है, ये बात स्पष्ट उनको भी मालूम है कि हाँ अब चुनाव आसान नहीं है। और आप देखें कमलनाथ जी ने तो, अगर आप देखें शरद जी, पिछले एक साल पहले से ही आप देखें उनके निरंतर कैंपेनिंग चल रही है। हर जिले में आप देखें हफ्ते में दो से तीन रैलियां करते हैं। हाँ ये अलग बात है कि हम बड़े बड़े इवेंट नहीं कर पाते, हम तो शरद जी विपक्ष में हैं, इवेंट करने का अधिकार तो सिर्फ सरकार को है, वो बड़े बड़े इवेंट कर, लेकिन हम जनता के बीच में जाते हैं। और सबसे बड़ी बात शरद जी, ये जो इफेक्ट आपको देखने मिल रहा है भारतीय जनता पार्टी में, जो छटपटाहट देखने को, ये कहीं ना कहीं उनकी असफलता इसमें है कि आपने इतने जोर शोर से बड़े सात महीने पहले आपने जिस महाकाल लोक परिसर का उद्घाटन किया था, उसने आपकी पूरी कलई खोल के रख दी। आज भाजपा के खुद अंदर खानों से आवाज आ रही है कि गलत किया है आपने, मतलब भोलेनाथ को महाकाल को भी नहीं छोड़ा। तो इसके बाद शरद जी अब आप देखेंगे इनकी कई सारी रणनीतियों में इनको बदलाव करना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक तो ये लग रहा था कि शिवराज जी आज गए कल गए, कभी बी डी शर्मा जी का सुनते हैं कि आज गए कल गए, ये भी देखा शरद जी के तीन लोग आए रातों रात और रातों रात चले गए, अर्जेंट मीटिंग का तो लग रहा था अब तो कुछ होने ही वाला है। लेकिन अब जो समीकरण बदले हैं इससे साबित होता है कि भाजपा में, शिवराज सरकार में गहरी चिंता और गहरी निराशा है। जिस तरह से मैच खेलने के पहले एक निराशा का भाव होता है, भाजपा में वो निराशा शत प्रतिशत दिखाई दे रही, साफ साफ दिखाई दे रही। और आपने उसके उलट आप हमारी पार्टी को देखें, कांग्रेस पार्टी को देखें, कमलनाथ जी के नेतृत्व में हम लोग पूरे हमारे हौसले बुलंद हैं और हम लोग कॉन्फिडेंस से लबरेज हैं, क्योंकि हमें मालूम है जो हमारे नेता के आज जो Madhya Pradesh के विधानसभा का चुनाव के स्तर के ऊपर हम चर्चा कर रहे हैं शरद जी, तो उसका कारण सिर्फ एक है, वो नाम है कमलनाथ जी का, कि कमलनाथ जी के कारण ये चुनाव का स्तर बहुत ऊपर जा चुका है।
जी चलिए जी, लेकिन मुझे खुशी होती कि आप दोनों अगर अपनी उपलब्धियों पर भी बात करेंगे, क्योंकि पूरा समय जो है मैं देखता हूं कि एक दूसरे की, एक दिन पहले भी हमने इसी मंच पर यही बात कही थी कि पूरा समय एक दूसरे की आलोचना में चला जाता है और आलोचना के विषय भी वही चार पांच होते हैं भाई, उससे अधिक तो कुछ बहुत अधिक मिल नहीं पाता है।
एग्जैक्टली, मैं ऐसा नहीं करूँगा।
वही पांच छः बातें बीजेपी को लेकर और बीजेपी की तरफ से पांच छः बातें कांग्रेस को लेकर। मैं सोचूंगा अगले लेवल में राउंड में हम आप जी बिल्कुल, नहीं नहीं बिल्कुल आप आप दोनों बहुत संजीदा राजनेता हैं।
कोशिश करेंगे सर।
जी डॉक्टर हितेश वाजपेयी।
देखिए क्या होता है शरद जी, मैं तो कोशिश करूंगा कि आपकी अपेक्षा पर ही उतरूं, क्योंकि दर्शकों के साथ न्याय होगा और मुझे भी मालूम है भारतीय जनता पार्टी को वोट चाहिए तो साहब भाषण से तो पेट भरता नहीं है, राशन से ही भरता है, तो मैं तो उसी पर फोकस करूंगा। तो पहला पक्ष आपका जो है वो बहुत सीधा सा है, उसका मैं एक उदाहरण दे देता हूँ शरद जी। मैंने पिछली बार भी कहा था, आज तीन तारीख हो गई है, दस जल्दी आ रही है, और एक करोड़ पच्चीस लाख तेईस हज़ार चार सौ सैंतीस महिलाओं के अकाउंट में एक रुपया डालकर टेस्टिंग कर ली गई है कि अकाउंट सही है कि नहीं जनधन के, जो एक टेस्टिंग राउंड की बड़ी राशि है।
हम्म
तो ये मैं आपको बता दूं कि सवा करोड़ का तिलक तो अपनी बहन को शिवराज जी आज जब मैं आपके सामने बैठा हूँ वो लगा चुके हैं।
टीका हो गया है।
हम्म हम्म
अब जो एक हज़ार की राशि है, क्योंकि इस महीने अब उनको एक हज़ार एक मिलेगी, एक रुपया चला गया था, तो एक शगुन की राशि दस तारीख को उनको मिलेगी।
हम्म
तो ये हिसाब देंगे शरद जी हम, जो हमने आपको कहा है।
हम्म
तो ये तो बहुत सीधी सी बात हो गई। इसके बाद हमने आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी रखा, मनोज जी थे उसमें, कि भाई देश में हमने साढ़े तीन करोड़ लोगों को हमने सर चाबियां दी हैं घर की।
हम्म जी
शरद जी पिछले नौ वर्ष में साढ़े तीन करोड़ लोगों को घर की चाबियां दी प्रधानमंत्री आवास में, जिसमें से आपको ध्यान होगा चार लाख लोगों को एक ही कार्यक्रम में शिवराज जी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने रीवा में, आपको ध्यान हो शरद जी, पिछले महीने चौबीस तारीख, जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है, चौबीस तारीख को चार लाख लोगों को, चार लाख दस हज़ार नौ हज़ार कुछ ऐसा फिगर था, चाबियां दी गई हैं शरद जी।
हम्म हम्म जी, जी हम्म
तो अब आप ये आरोप मत लगाना साहब कि मैं केवल इन पे आरोप लगा के भग जा रहा हूँ, तो ये मैं हिसाब दे रहा हूँ शरद जी।
हम्म जी।
फिर उसके बाद आप आ जाइए निकल कर बारह करोड़ लोगों के लगभग ग्यारह दशमलव नौ सात बारह करोड़ शौचालय आज यदि देश भर में बने हैं।
हम्म
देखिए बहुत छोटी सी बात है बड़े लोगों के लिए, मध्यम वर्गीय के लिए, लेकिन जब शरद जी आपको भी ध्यान रिपोर्टिंग का वो दौर होगा जब सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग आप निकला करते थे रिपोर्टिंग के लिए, किसी शहर पहुंचना होता था, तो आपने भी वो कतारें देखी होंगी। शाम को जब आते थे तब आपने भी उन महिलाओं को कतार में देखा होगा सड़क के किनारे चलते हुए, आ, क्योंकि आपका भी लगभग तीन दशक का जीवन है।
जी।
आज यदि आपको कहीं दिख जाए शरद जी तो मैं स्वागत करूंगा, क्योंकि वो डेफिशिएंट एरिया होगा जहां हमें काम करना है।
हम्म
क्योंकि आज भी आप उसी प्रकार आज भी सड़क पर आप घूमते हो, बस दो हालात बदल गए हैं, शौचालय और इज्जत घर भरने से बनने से वो महिलाएं अब आपको नहीं दिखाई देती हैं। और दूसरी सर आपकी, सर माफ़ करना, गाड़ी की रफ्तार बहुत तेज़ हो गई, उसको थोड़ा सा ठीक रखना, क्योंकि साहब सड़कें बहुत अच्छी हो गई हैं।
जी,
तो मैंने मुझे पता किया सौ से ऊपर आप चल लेते हो कभी कभी, तो वो नहीं करना, आ, सुरक्षित चलना चाहिए हमको, क्योंकि अच्छी सड़कों का खामियाजा ये रहता है कई बार।
वाह, हम्म जी,
तो ये सर हमने तेरह करोड़ शौचालय बनाकर दिए, साढ़े तीन करोड़ जैसा मैंने आपको बताया प्रधानमंत्री आवास।
जी
तो ये सर फिगर्स हैं जो हम आपको दे रहे हैं। इसी प्रकार अब आप देखेंगे आगे चलकर कि हम आपको ये स्कूटी वितरण का कार्यक्रम चल रहा है, हम आपको इसका फिगर बहुत जल्दी देने वाले हैं।
हम्म
जैसे हमारा ये कार्यक्रम मेधावी छात्रों के रिजल्ट आ गए, सब आपको पता है दसवीं बारहवीं के सभी रिजल्ट आ गए हैं सर, तो हमको ये करना है, तो और छात्रों को भी देने का तय किया है।
हम्म हम्म हम्म
अब मैं सर थोड़ा सा पॉलिटिकल लीवरेज दस सेकंड का लूंगा आपका <laughs> क्योंकि हाँ हाँ कर लें बिल्कुल।
जी, ले लीजिए ले लीजिए जी। अवनीश जी, इसके बाद आपकी बारी रहेगी, इसलिए आप आप तैयारी कर लीजिए बढ़िया अपना जवाब देने की। जी।
अवनीश जी ने चूंकि पूरा पॉलिटिकल बोला है तो सर वो अनुत्तरित रह जाएगा। कांग्रेस का जो हम देख पा रहे हैं, हमारा आकलन है, अवनीश जी उससे असहमत हो सकते हैं, कांग्रेस ने नब्बे नब्बे दिन के दो टेन्योर मान के चले हैं, एक सौ अस्सी दिन बचे हैं, तो ये पहले नब्बे दिन कांग्रेस तीन प्रकार से जनता के बीच में जा रही है।
हम्म
एक, हमारे नेताओं की छवि खराब करना, जैसे अवनीश जी ने तो थोड़ा कंसीडरेट हो गए, बोले है ना सर।
चलिए मैं आता हूं दूसरे राउंड पर, इस पर मैं दूसरे राउंड पर आऊंगा।
सर दो दस सेकेंड बस दे दीजिए सर, बहुत लंबा सर आपने उधर दिया, मैंने आपके अब मर्यादा से चला तो उसका तो बोनस दे दो सर।
जी जी, दस सेकंड सर, दस सेकंड
तो हाँ दस सेकेंड। तो एक, हमारे नेताओं की छवि खराब करना, उनके लिए रोज बुरा बोलना, क्योंकि वो छवि बड़ा इनके लिए बाधा है। दूसरी बात, झूठे वादे करना। झूठे इसलिए बोल रहा हूँ, उन पांचों वादों में से एक भी वादा उन्होंने किसी भी राज्य में नहीं निभाया, तो उसको बार बार लेकर जनता के बीच जाना।
जी।
और तीसरी बात सर, जो हमारे यहाँ पर कभी कभी कोई असंतोष कोई दिखाई दे तो उसको तत्काल माला और श्रीफल देना, शॉल देना और उसको ये प्रचारित करना कि भाजपा में एक बहुत, तो ये नब्बे दिन ये कार्यक्रम लेकर ये लोग आगे बढ़ेंगे।
चलिए चलिए जी, हाँ हाँ, ये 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 दोनों दोनों तरफ से होता है। और मेरा आ, एक एक पत्रकार के नाते कह लीजिए, एक समीक्षक के नाते ये आग्रह भी है कि ना कमलनाथ जी का नाम बिगाड़िए, बढ़िया नाम है कमलनाथ जी, और शिवराज जी का भी नाम बहुत सुंदर है, और दोनों ही नाम, और कमलनाथ जी और कमल की भिड़ंत भी है, तो बढ़िया नाम में क्या रखा है साहब, नाम क्यों बिगाड़ते हैं, क्यों शाल श्रीफल देते हैं डॉक्टर हितेश वाजपेयी के शब्दों में। अवनीश जी।
सर मैं तो इतना कहूँगा कि जो पंद्रह माह में जो कमलनाथ जी की सरकार में जन हितैषी कार्य हुए हैं उसको आज भी भाजपा नहीं भूल पाई। आप देखिए इनके हर नेताओं के बयान से वो पंद्रह महीने बिल्कुल हो सकते हैं, क्योंकि इन्होंने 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 पंद्रह महीने में हमसे हमसे सीखा है।
तो प्रधानमंत्री आवास कितने बने, कितनी चाबी दी
आप देखें सर जी, हमने मिलावटखोरों के खिलाफ युद्ध लड़ा, हमने भूमाफियाओं के खिलाफ, मैं
हम्म
प्रधानमंत्री आवास की चाबियां कितनी दी
आ रहा हूँ मैं आ रहा हूँ हितेश भाई, मैं आ रहा हूँ उस पर, हमने मिलावटखोरों के खिलाफ युद्ध लड़ा।
सर? आपने राशि नहीं दी इसलिए बता रहा हूं मैं।
देखिए सरकार आपकी थी, आपने आपने सिर्फ ये फर्जी आंकड़े दिए हैं कि आपके बारह बारह करोड़ शौचालय बन गए, ये सब फर्जी आंकड़े हैं, बिल्कुल फर्जी आंकड़े हैं।
अरे भाई शरद जी, ये तो आपत्ति है मेरी गंभीर, आप किस आधार पर कह रहे हैं?
भाजपा फर्जी आंकड़े देने में सबसे आगे, भाजपा
हमारे पास तो जियो टैगिंग है उसकी।
नहीं, ये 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 विश्लेषण
उस तरह की पार्टी
नहीं नहीं नहीं, ये
का विषय है, लेकिन
भाजपा उस तरह की पार्टी है कि दो हज़ार के नोट में चिप लगाती, सतहत्तर महीने बाद वो नोट
तो ये तो ये अब इसका मैं क्या जवाब दूं शरद जी बताइए। जियो टैगिंग, अब ये
नहीं
बंद कर देती है
बताइए <laughs>
नहीं, ये ये सब अलग बातें हैं।
सर। लेकिन ये तो इंटरप्ट
अवनीश
ये तो
करेंगे ना, तो सर ये दिल्ली गए ना सर, तो मुझे मुझे दिल्ली की बात
भाई, आप क्या कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं जी?
अब दो हज़ार के नोट की चिप की है, व्हाट्सएप की भी डेफिनेशन,
लाना पड़ी सर। अगर दिल्ली जाएंगे
हाँ
ये क्या बताऊंगा मैं।
प्रधानमंत्री तो मुझे सर दिल्ली की बात करना, मैं तो बात कमलनाथ जी की कर रहा हूं कि सर कमलनाथ जी की सरकार में हमने साढ़े सत्ताईस लाख किसानों का कर्जा माफ किया।
नहीं किया, नहीं किया, नहीं किया।
आपके आपके कृषि मंत्री कमल पटेल ने कहा साढ़े बारह हजार करोड़ का।
एक आर टी जी एस दिखाइए, एक आर टी जी एस दिखाइए किसी भी बैंक को।
अब ये तो देखिए, ये तो फिर हर चीज का रिजेक्शन है, फिर हितेश जी फिर कुछ रह नहीं जाता है।
अरे भाई पैसा दिया तो आर टी जी एस किया होगा ना, यू टी आर नंबर होगा।
देखिए इसके अलावा देखिए ये काम आप क्या होता है कि सबके खातों में आ जाएंगे, जरा इसकी जानकारी करिए।
अब बताइए, अब मतलब आप खातों में पैसा नहीं देंगे वो बोलेंगे पैसा दे दिया।
और सबसे बड़ी बात आप देखें शरद जी, इनकी जो सड़कें आपको अच्छी दिखाई दे रही है, अभी आप
हम्म
यू टी आर नंबर देंगे आप?
बारिश बारिश आने वाली शरद जी, इनकी सड़कों की पूरी हालत आपके सामने जाएगी। इनकी सड़कें इनकी सड़कें दो महीनों
अब शरद जी, अब चाची की मूछें
चलिए चलिए चलिए
के लिए ही
होंगी तो
चलिए
बनती हैं
चाचा
चलिए, मैं मैं आता हूँ,
इनकी।
कहलाएंगे, क्या करूंगा मैं।
मैं लौटूंगा, लेकिन आपके पास ऑडिटिंग का पूरा वक्त रहेगा।
सर मेरा पूरा समय ले गए सर हितेश जी, पूरा समय ले गए मेरा सर, पूरा
नहीं नहीं, आप आप बोल लीजिएगा ना,
आप चिप लगा रहे
समय
अभी अभी
दो
ले गए।
अभी
हज़ार के नोट में
हाँ दो
दूस,
चिप लगा रहे हो आप, आप बोल रहे हो कभी चाची के मूछे होंगी तो चाचा होंगे, अब ऐसी तो बातें कर रहे हो आप सर।
हज़ार के नोट में चिप की बात कही थी, आपके नेताओं ने फर्जी आंकड़े दिए।
दूसरा राउंड है अभी अवनीश जी, दूसरा राउंड है।
हितेश भाई, आपने फर्जी आंकड़े देती भारतीय जनता पार्टी।
मनोज
मैं तो कहता
कोई ठोस
मनोज जी
रोजगार कितनों को दिया आपने।
बात करो।
मनोज जी मैं आ रहा हूँ अवनीश जी, आपकी तरफ ही आऊंगा। दू, तीसरे दूसरे राउंड की शुरुआत आपसे फिर करूंगा मैं जी। मनोज जी, डॉक्टर साहब जो फिगर दे रहे थे, आ, फिगर आ, अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है। जो मैं लाडली बहना की बात कर रहा हूँ, मध्यप्रदेश में दो करोड़ साठ लाख से कुछ अधिक महिला मतदाता है, सवा करोड़ से के करीब उससे अधिक ही महिलाओं को आ, एक रुपया, जैसा डॉक्टर साहब ने कहा कि सवा करोड़ रुपया तो आज लगभग लगभग पहुंच ही गया, एक रुपये की टेस्टिंग कर ली गई है और दस जून को एक एक हज़ार रुपये मिल भी जाएंगे। ये एक बड़ा क्या, ये एक बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि चुनाव मैंने देखा कि अब दो चीज़ों पर लड़े जाते हैं, अंत अंत तक जिसको मुद्दा बनाने में पक्ष या पक्ष विपक्ष के खिलाफ या विपक्ष पक्ष के खिलाफ बना ले, और दोनों की जो योजना घोषणा पत्र की उनके जनता को भा जाए। तो अभी घोषणा पत्र की घोषणाओं पर ही लड़ाई मुझे दोनों दलों की अधिक दिख रही है। और बीजेपी ने लाडली बहना की बात की है, कांग्रेस ने उसी से आ, महिला कल्याण की एक योजना की बात करके आगे बढ़ने की बात की है।
नारी सम्मान।
आप किस तरह देखते हैं लाडली बहना की तरफ मैं फिर लौटना चाहूंगा।
देखिए, लाडली बहना तो निश्चित रूप से अच्छी योजना है ही, और उसका सीधा लाभ जब शरद जी किसी के अकाउंट में पैसा पहुंच जाए तो फिर उसको लगने लगता है, ये विश्वास और भरोसा की बात है। तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है तो भरोसा जताने में तो सफल रहेगी। दस जून को जब ये पूरा पैसा एक हज़ार रुपये उनके अकाउंट में पहुंच जाएगा तो जाहिर है कि मामा भैया का जो रिश्ता है शिवराज सिंह चौहान का, वो उसको
मुझे ये बताइए, आप बीजेपी को किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए? इसी मंच पर हम हितेश जी की मौजूदगी में भी बात कर चुके हैं कि दूर दराज के संभागीय मुख्यालयों की भोपाल से दूरी कम हो, खासतौर से जबलपुर और रीवा जैसे जो संभाग हैं। और उसी के पैरेलल एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि जो lower rung of the bureaucracy है मध्यप्रदेश में या किसी भी राज्य में बात कर ली, जिसके पास एग्जीक्यूशन की असली चाबी होती है, किसी भी योजना के क्रियान्वयन की असली चाबी नायब तहसीलदार, पटवारी, S D M, S D O P, police, इन सब के पास रहती है। और सरकार का अंतिम चार पांच महीने का चेहरा इसी से बनता है और कई बार माफ कीजिएगा बिगड़ता भी इसी से। इन दोनों में बीजेपी को आप किस तरह देख रहे हैं आगे बढ़ते हुए?
देखिए बीजेपी को इस पर तो काम करना भी होगा, इसकी चर्चा तो कई बार हो चुकी है। अभी तात्काल में जो मुद्दे सामने आए हैं अब उनका जिक्र बार बार नहीं किया जा सकता, लेकिन उसमें कहाँ गड़बड़ हुई, तो गड़बड़ी वही है कि जिस चाबी को आपने दे रखा वो नज़रअंदाज किया गया, उस पर आपका ध्यान नहीं है। तो ये एक बीजेपी को यहाँ समझने की ज़रूरत होगी। दूसरी बात यह है कि बीजेपी को एक मैसेज दे, एक
इसी के पैरेलल कांग्रेस को कहां ध्यान देना? आपने दो महत्वपूर्ण बातें कह दी कि इस पर अभी और फोकस करने की जरूरत है और ध्यान देने की जरूरत, और कांग्रेस को
जी और कांग्रेस को सीधी सी बात है कि कांग्रेस जिस तरह का मैसेज देने में कामयाब रही कि हम एकजुट है, इस एकजुटता को बनाए रखना, यदि ये बनाते रहे शरद जी तो मानकर चलिएगा कि जिस तेईस के चुनाव की हम बार बार बात कर रहे हैं, यदि दिल्ली से ये मैसेज देने में कांग्रेस कामयाब हो गई है कि हम एक साथ हैं, और वो आप देखिए अरुण यादव फॉलो करने लगे हैं, दिग्विजय सिंह लगातार कर रहे हैं, कमलनाथ लगातार कर रहे हैं, और ये बीजेपी के भीतर थोड़ा सा इसमें कमी नजर आ रही, तो मुझे लगता है ये समझने की जरूरत होगी।
जी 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 चलिए चलिए चलिए।
लेकिन कांग्रेस को समझना यही होगा कि एकजुटता बनाए रखें।
अवनीश जी, मैं फिर आपसे वादा किया, आप ही से शुरू कर रहा हूं कि आप अपनी उपलब्धियों पर अगर रोशनी डालेंगे कि मजबूत बीजेपी को कैसे टक्कर देंगे, तो क्या क्या है आपके पास?
सर सबसे सबसे बड़ी बात है ओल्ड पेंशन स्कीम, जिसको भाजपा की सरकारों ने ही बंद किया। आप देखें हमारे दो राज्य इस स्कीम को दोबारा लागू कर कर चुके हैं।
तो कर्मचारी आपके एजेंडा में है।
तो आप आप देखें मध्य प्रदेश में भी हमने बिल्कुल वादा किया कि इस इस नीति को हम दोबारा शुरू करेंगे, क्योंकि सर जी इनकी सरकार ने रोजगार के लिए कहीं कोई काम नहीं किया।
जी
हम आज भी रोज, हमारे चाहे नेता कमलनाथ जी हों या राहुल जी हों, राष्ट्रीय स्तर पर हमेशा रोजगार की बात करते हैं, क्योंकि आप देखें इनके समय में भर्तियां होने ही बंद हो गई। शिक्षा कर्मियों की दो हज़ार ग्यारह से भर्तियां नहीं हुई हैं शिक्षा विभाग में।
जी,
इससे इससे
छत्तीस हजार
एक तो ये हो गया, एक तो ये इशू हो गया।
इससे साबित होता है।
जी जी
और सब, सबसे बड़ी बात शरद जी, महंगाई महंगाई आज एक इतनी बड़ी समस्या है जिसके ऊपर मुझे लगता है कि शिवराज सरकार ने बात करना ही बंद करते, फोकस ही डाइवर्ट कर देते।
हम्म
महंगाई की बात करो, वो कोई अपनी योजना जो भी जो इवेंट की बात करने लगते हैं।
तो आपके पास क्या है इसमें? वही पाँच सौ सिलेंडर।
पाँच सौ रुपये में हम सिलेंडर देंगे। हम आप देखें राजस्थान में वो चीज़ लागू भी हो चुकी है। तो बात हमने देखिए वादा किया है, ठीक है, तो बात वही है सर जी। सबसे बड़ी बात आप देखें कि इनकी जनहितैषी योजनाएं कहाँ हैं। ये तो रोज एक नए तरह की पुड़िया लेके आते हैं, एक नए तरह के इवेंट लेके आते हैं, लेकिन आप बताएं, और आप अठारह साल से सत्ता में हैं, अब तक आप क्यों नहीं कर पाए? ये सारी जो घोषणाएं आज आप कर रहे हैं, इनको करने में आपको अठारह साल क्यों लग गए? और आप बहुत जल्दी में इसलिए क्योंकि अब आपकी कलई पूरी तरह से खुल चुकी है।
चलिए।
और हम आज भी रोजगार के साथ हैं कि रोजगार उन्मुख सरकार होना चाहिए।
जी जी, तो जी जी, रोजगार, महंगाई, कर्मचारी, तीन।
और और सबसे बड़ी बात महंगाई, कर्मचारी और अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए।
हाँ जी हाँ, आप आप भ्रष्टाचार मुक्त आपका आरोप है कि अभी जो स्थितियां हैं।
महाकाल लोक परिसर का भ्रष्टाचार, सर जी महाकाल लोक परिसर का भ्रष्टाचार काफी कुछ कह चुका है,
जी जी, डॉक्टर हितेश वाजपेयी जी
सर बिल्कुल, मैं पॉइंटेड पॉइंटेड चारों बातों पे
शिवराज सरकार की कलई खोल चुका है।
जी
बोलूंगा सर। पहली चीज, ओ पी एस को लेके कांग्रेस धोखा दे रही है। एक भी राज्य में सेवा भर्ती अधिनियम में ये उल्लेखित नहीं है कि जो भर्ती हो रही है वो ओ पी एस के स...
मतलब आप नहीं चाहते कि ओ पी एस हो, मतलब आप पेंशन के विरोधी हैं, मतलब आप पेंशन के विरोधी हैं सर हितेश जी, आप पेंशन के विरोधी हैं।
नहीं सर मुझे दिखा दो लाइन में वापस जाऊं। देखो देखो शरद जी, ऐसे तो काम नहीं चलेगा। इन्होंने बोला ओ पी एस लागू है, मैंने पूछा सेवा भर्ती नियम
मैं हम तो ला रहे हैं ना, आपकी सरकार दिल्ली में मंजूर
नहीं, वो
संशोधन रख दीजिए,
करा दीजिए।
ये कह रहे हैं अमरीश जी, कह रहे हैं वो कि विरोध में नहीं है, वो आ, आपसे प्रमाण की बात कर रहे हैं।
सेवा भर्ती नियम संशोधन रख दीजिए। हाँ, आपने नहीं किया तो वादा करके गोल हो गए।
आप
अब दूसरा आ
डॉक्टर साहब
आप मोदी जी से कहिए
जाते सर,
विरोध विरोध तो नहीं है ना आपका,
सहयोग करें।
दूसरे पे आ जाते, दूसरे पे सर, दूसरे पे आ जाते।
कोई विरोध तो नहीं है ना इससे? जी
एक भी राज्य में, राजस्थान से लगा किसी में भी पाँच सौ रुपए का सिलेंडर की रसीद शरद जी आप बुलवा के दे देना, मैं मान लूंगा।
हम्म
ये रोज वादा कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, भग जाते हैं।
अवनीश जी एक आध मंगवा लीजिए रसीद, पाँच सौ की एक आध मंगवा लीजिए।
तीसरी बात नहीं दे पाएंगे, अब ये राजस्थान जाओ।
अब ये जाए राजस्थान तो मिल जाएगा सिलेंडर पांच सौ रुपए का, मिल रहा है वहां सिलेंडर पांच सौ रुपए में।
<laughs> सर सुनो ना, एक रसीद दिखा देना मान जाऊंगा मैं, है ना।
हाँ,
तीसरी बात, आपने महाकाल लोक परिसर की बात करी सर, डेढ़ सौ दो सौ प्रदर्श में से चार छह यदि क्षतिग्रस्त आंधी की वजह से हुए
हम्म
अरे साहब ये तो गलत बात है, ये गलत है, कैसी बात कर रहे हैं आप?
हैं, सुन तो लो सर, अरे सुन तो लो, गलत नहीं मैं बोल रहा हूँ ना, क्षतिग्रस्त हुए, सुन तो लो पूरी बात, पूरी बात तो सुन लो मेरे भाई, उखड़ के गिर गए, मान लिया उखड़ के गिर गए, अरे सुन तो लो महाराज।
अरे छती उखड़ के गिर गए। अरे और सनातन सभ्यता में मूर्तियां तो पाषाण की होती हैं,
शरद जी देखो, अब मैं
बोल,
अष्टधातु की होती हैं, प्लास्टिक की
महत्वपूर्ण बात
सुन रहे सुन रहे
नहीं होती।
बोलने जा रहा हूं, ये बोलने नहीं देंगे।
जी, बोलिए बोलिए बोलिए
गलत गलत।
तो ये आठ बजे आके आपके चैनल पे बोलेंगे, पंद्रह महीने की पंद्रह सर सर पंद्रह महीने की सरकार में ये खूब चिल्लाए, सात सौ रुपये का मटका आपको याद होगा ना, इन्होंने एक भी F I R, E O W, Lokayukta क्यों नहीं किया?
बोलिए। नहीं नहीं नहीं, बोलिए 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 बोलिए, आप बोलिए बोलिए, वो बहुत धैर्यशील हैं, सुन रहे हैं अवनीश जी। जी
क्या रिश्वत खा गए उन ठेकेदारों से? क्यों नहीं किया? आपने खूब चिल्लाए थे ना सिंहस्थ में भ्रष्टाचार हुआ, बीच में आपकी सरकार आई ना पंद्रह महीने, एक एफ I R बताइए, एक बताइए शरद जी, मैं स्टूडियो से अभी छोड़ के चले जाऊंगा, एक एफ I R बताइए।
हम पंद्रह महीने में सब कुछ कर लें और आप अठारह साल में कुछ ना करें।
हम्म
एफ I R भी नहीं करोगे जिसको लेके छाती पीटी
अरे
चलिए चलिए
आपने,
तभी तो सरकार गिराई आपने,
चलिए डॉक्टर साहब, आगे
केवल सरकार बनाने
हो रही थी।
आगे, वक्त कम है, वक्त कम है, नहीं तो टीका टिप्पणी में ही निकल जाएगा समय।
के लिए आप छाती पीटोगे। उसके आगे आ जाते हैं, उसके आगे आपने हिमाचल में सब जगह लाडली बहन के लिए रजिस्ट्रेशन किए नारी सम्मान में, अभी भी नीले पीले फॉर्म बना के, क्योंकि कांग्रेस को तो पैसे देने नहीं है।
जी
सर एक रुपया आर टी जी एस बता देंगे जो मैंने आज बता दिया आपको, एक रुपया आर टी जी एस बता दिया आपको शरद जी,
आप बता दो, आप बता दो किसके नाम किया।
हम्म
और एक रुपया आर टी जी एस ये बता देंगे तीनों चारों राज्यों में से। शरद जी मैं आपके शो पे आना बंद कर दूंगा, मैं आपसे बोल रहा हूं, क्योंकि सर मान लूंगा ना मैं तो।
अरे नहीं सर, आप आते रहिए, वो सब अपनी जगह चलता रहेगा, उसको जाने दीजिए।
ऐसे सर झूठ बोल बोल के जनता की, ठीक है हम भी समझ रहे हैं तेल की कीमतें गैस की हैं, और ग्यारह सौ के सिलेंडर पर इसीलिए दो सौ रुपये सब्सिडी मोदी जी दे रहे हैं।
जी जी हम्म हम्म
कभी आप सोचना दो सौ रुपये सब्सिडी के हिसाब से हजारों करोड़ रुपए का व्यय होता है, और इनकी चारों घोषणाओं को केवल क्लब कर लोगे ना शरद जी तो एक लाख करोड़ से ऊपर हो जाती, तब बजट नहीं है हिमाचल का।
हम्म हम्म
छत्तीस हजार करोड़ तो केवल काय का होता है सर, ओ पी एस का होता है। तो सर क्यों भोली भाली जनता को केवल चुनाव जीतने के लिए मूर्ख बना रहे हो? राजस्थान में तो आपकी सरकार के समापन का समय आ गया है, अभी तक कछु नहीं किया आपने, कम पड़ रहे थे चार, नहीं किया, एक रसीद बताओगे चले, कछु नहीं
नहीं कर दिया, मिल रहा है, मिल रहा है पांच सौ रुपये में। अरे अरे
चलिए चलिए, अब मैं आगे नहीं बढ़ा पाऊंगा।
मिल रहा, नहीं मिल रहा, नहीं
बहुत बहुत
जे डी शर्मा जी को मिल रहा है,
मिल रहा।
शुक्रिया, बहुत शुक्रिया डॉक्टर हितेश
अरे किसी को <laughs> मत
जे डी शर्मा जी को
वाजपेयी, बहुत
मत कर मत करो
मिल रहा है, बी डी
धन्यवाद अवनीश
अभी भाई, एक
तिवारी
बुंदेला जी,
रसीद बताओ।
जी को मिल रहा है।
बहुत धन्यवाद मनोज जी। कुल मिलाकर बातें बड़ी साफ हैं। निश्चित तौर पर कांग्रेस इस बार कोई मौका छोड़ना नहीं चाहती है, इसलिए वो आप कह सकते हैं कि घोषणाएं करने में वो बीजेपी से भी आगे चलने की कोशिश करती हुई नजर आ रही है। बीजेपी के पास भी योजनाओं की कोई कमी नहीं है, लाडली बहना उनमें से एक योजना है और अभी आगे कुछ और महत्वपूर्ण घोषणाएं हो सकती हैं। बस मुद्दा ये है कि बीजेपी को उन चीज़ों को ऑर्डर में रखना है जिन चीज़ों को, जो चुनौतियां उसके लिए रही हैं। पहली चीज़ ये कि उसका कार्यकर्ता पूरे उत्साह से चुनाव में कूदे और लड़े। उसके वो बड़े नेता जो साथ में रहते हैं, साथ में दिखते हैं, वो अपनी पूरी शक्ति लगाकर इस चुनाव को बीजेपी के पक्ष में मोड़ने की कोशिश करें। और कांग्रेस के लिए मुद्दा यही अहम है कि वो अपने डिक्लेरेशंस तो करती ही चले, लेकिन साथ में जो एकजुटता का उसने एक तत्व दिखाने की कोशिश की है, ये कहीं कागजी साबित ना हो। अंतिम अंतिम दौर तक चुनाव के ये मैसेज बराबर रहे ही नहीं, दिखे भी, एग्जीक्यूट भी हो कि हम साथ साथ हैं। ये दोनों ही मंत्र दोनों पार्टियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि लड़ाई बेहद अहम है, कांटे की लड़ाई है और इनमें से कोई भी पीछे नहीं हट रहा है सर, और नहीं हटेगा। इसलिए इस बार भी एक कांटे का मुकाबला होगा, लेकिन अंतिम पंद्रह दिन में जो एक लहर चलेगी किसी पार्टी के पक्ष में, वो पार्टी जो जीता वही सिकंदर की तर्ज पर आगे बढ़ेगी। आगे देखिए छत्तीसगढ़ आज का मुद्दा, पाई पाई की लड़ाई। नमस्कार।